नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल से बात करने वाले हैं Just Dial कंपनी के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि जिस तरीके से खबरें इस शेयर के अंदर, कंपनी के अंदर चल रही थी, जिसकी वजह से अच्छा खासा इंपैक्ट हमें स्टॉक्स के अंदर भी देखने को मिल रहा था। अगर मैं आज ही के हाई की बात करूं तो अच्छा खासा मोमेंटम आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है। लगभग एक हज़ार सैंतालीस रुपये का हाई इसके अंदर बनता हुआ नजर आया और वहां तक जाने के बाद में लगातार इसके अंदर हम लोगों को पूरे दिन जो है गिरावट देखने को मिली है, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। अब अगर दोस्तों नीचे के लो की बात करूं तो लगभग आठ सौ अठासी रुपये के आसपास ये स्टॉक्स आपको नीचे जाता हुआ दिखाई दिया है। नीचे के लेवल से लिटिल बिट हम लोगों को कह सकते हैं कि रिकवरी का मोमेंटम देखने को मिला है। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि जिस तरीके से लगातार खबरें पॉजिटिव चल रही थी और हमने पॉजिटिव इंपैक्ट जो है स्टॉक्स के अंदर देखा है। देखिए, मैं आपको पाँच दिन का चार्ट पैटर्न दिखाने की कोशिश करता हूं तो ये स्टॉक्स हम लोगों को मात्र छः सौ चौहत्तर रुपये के आसपास दिखाई दे रहा था, तो वहाँ से अच्छी खासी रिकवरी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है। कह सकते हैं कि लगभग इक्यावन परसेंट के रिटर्न हमें मात्र पाँच दिन के अंदर इस कंपनी के द्वारा देखने को मिल चुके हैं। तो आज इस तरीके की गिरावट देखने को मिली है, भयंकर गिरावट कह सकते हैं, लगभग छः परसेंट के आसपास ये स्टॉक्स गिरता हुआ नजर आया है। तो काफ़ी सारे जो निवेशक हैं उन्होंने इसके अंदर लगभग नौ सौ रुपये के आसपास माल उठाया भी है और सोच रहे हैं कि क्या लॉन्ग टर्म के अंदर वापस से रिकवरी ये कंपनी करती हुई नजर आएगी। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि जिस तरीके की चाल अब तक हमने इस कंपनी के अंदर देखी है, तो सितंबर के महीने में तीन सौ उनासी रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हुआ करता था, वहां से लेकर अब तक लगभग one forty, one forty seven percent से ज़्यादा के रिटर्न इसके अंदर हम लोगों के बनते हुए नजर आए हैं। तो उम्मीद कर सकते हैं कि खबरें पॉजिटिव चल रही हैं, कहीं ना कहीं फंडामेंटल्स के अंदर भी आगे आने वाले दिनों में हम लोगों को सुधार देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से ये स्टॉक्स हम लोगों को और भी ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। देखिए, जो कुछ कहानी लॉन्ग टर्म में अब तक हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिली है वो सब एक तरफा रख दीजिए, क्योंकि अभी फिलहाल में जिस तरीके से मजबूती कंपनी के अंदर लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है, तो दोस्तों मैं आपको कह रहा हूँ कि जिस तरीके से गिरावट आपको देखने को मिली थी दो हज़ार चौदह के अंदर लगभग अट्ठारह सौ रुपये से ऊपर के लेवल से, तो हो सकता है कि लगातार मजबूती जिस तरीके से इसके अंदर बनती हुई नजर आ रही है वापस से इन लेवल्स को ये टच करने की एक बार कोशिश कर सकता है। बट कितना समय लेगा इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है। वहाँ तक पहुँचने तक हो सकता है कि, अ, कितनी बार ये अप एंड डाउन इसके अंदर हम लोगों को देखने को मिले। और जिस तरीके से आज प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है, हो सकता है कि थोड़ा बहुत और ये स्टॉक्स आपको नीचे जाता हुआ दिखाई दे, क्योंकि पचास परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न जो है मात्र पाँच दिन के अंदर बनते हुए नजर आए हैं, तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग होना लाजमी है। फिलहाल में घबराने वाली कोई ऐसी बात नहीं है जिसकी वजह से हमें प्रॉफिट बुकिंग इसके अंदर देखने को मिल रही है। तो लॉन्ग टर्म के अंदर ये स्टॉक्स वापस से रिकवर करता हुआ नजर आने वाला है। तो अच्छी खासी गिरावट आज हमने स्टॉक्स के अंदर देखी है, लगभग नौ सौ पचासी रुपये के आसपास ये ओपन हुआ था और काफ़ी हाई मोमेंटम जो है मॉर्निंग के दौरान हमने देखा, लगभग एक हज़ार सैंतालीस के आसपास गया था। तो अगर डिलीवरी की बात करते हैं तो लगभग बीस परसेंट से ज़्यादा की डिलीवरी इसके अंदर उठती हुई नजर आ रही है। आपने देखा कि लगभग एक नया रिकॉर्ड जो है आज के दिन बनता हुआ नजर आया है बावन वीक हाई का, तो लगभग एक हज़ार सैंतालीस रुपये के आसपास कैलकुलेट होके आ रहा है। और आपने देखा कि कोरोना वायरस के टाइम में जो लो बनता हुआ नजर आया था लगभग दो रुपये का, वहाँ से लगातार अच्छी खासी रिकवरी हमने स्टॉक्स के अंदर देखी है। तो कह सकते हैं कि नीचे के लेवल से अभी तक जो है इसके अंदर जितना टाइम पीरियड हुआ है, लगभग 26 मार्च से अगर हम कैलकुलेट करें तो एक साल अभी हुआ भी नहीं है। तो एक साल के अंदर मल्टीपल पैसा जो है हमारा इस कंपनी ने अब तक करके दिया है। देखिए दोस्तों, शेयर ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, आपको जब भी किसी शेयर के अंदर खरीदारी करना चाहते हैं तो उसके अंदर आपको कई सारी चीज़ों को एनालिसिस करना पड़ता है। अगर आपने आज Just Dial के अंदर निवेश किया होगा तो आपको इसके फंडामेंटल्स के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है। तो अगर बात करें मार्केट में वैल्यू की तो लगभग 5610 करोड़ के आसपास मार्केट में वैल्यू दिखाई दे रही है। देखिए, जो पॉजिटिव चीज़ हम लोगों को दिखाई दे रही है वो है कंपनी के ऊपर कर्जा। तो आज की डेट में कंपनी के ऊपर कोई भी कर्जा नहीं है, कंपनी डेप्ट फ्री है। इसी तरीके से दोस्तों बात करें कैश की तो लगभग उनतालीस करोड़ रुपए के आसपास हम लोगों को कैश दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर बात करें अर्निंग पर शेयर की तो वो भी हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। देखिए, सेल्स ग्रोथ की बात करते हैं तो पॉजिटिव देखने को मिल रही है, प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो वो भी हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। चलिए एक एक करके सारे सेगमेंट पर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि चार्ट पैटर्न आपको पिछले एक साल में अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली है और लास्ट टाइम पे पिछले पाँच दिनों से तो आपको आप पता चल ही गया है जिस तरह की चाल अब तक देखने को मिली है। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करें वैल्यूएशन चार्ट की तो इसके अंदर भी लगातार हम लोगों को अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला। अब दोस्तों बात करते हैं सेल्स की, तो देखिए पाँच साल के दौरान दस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है, तीन साल में भी पॉजिटिव है, एक साल में भी ये हमें मजबूत ही दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करें मुनाफे की तो देखिए चार्ट पैटर्न से आपको अंदाज़ा हो गया होगा, लगातार जो है अच्छी खासी रिकवरी हमने स्टॉक्स के अंदर देखी है। पहले तो पाँच साल में चौदह परसेंट के आसपास उछाल देखने को मिला, फिर तीस परसेंट से ज़्यादा का, और अब इकतीस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिल रही है। तो कह सकते हैं कि लगातार जो है कंपनी का मुनाफा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से अगर बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की तो इसके अंदर भी दोस्तों हम लोगों को अच्छा खासा उछाल अब तक ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा है। तो कंपनी लाजवाब है, दिक्कत वाली कोई ऐसी बात नहीं है। इसी तरीके से अगर बात करें पाँच साल में जो परसेंटेज दिखाई दे रही है उन्नीस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली, तीन साल में बीस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी और एक साल में गजब का मोमेंटम कंपनी के अंदर देखने को मिल चुका है। इसी तरीके से देखें तो आर ओ सी ये भी हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, पाँच साल, तीन साल और एक साल में अच्छी खासी बढ़त जो है हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल चुकी है। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग देखने को मिल रही है लगभग साढ़े पैंतीस परसेंट के आसपास, बट जो वीकनेस पॉइंट हम लोगों को दिखाई दे रहा है वो है प्लेज होल्डिंग का। तो कह सकते हैं कि प्रमोटर्स ने अपने लगभग point nine nine percent shares गिरवी रखे हुए हैं, बट जो पॉजिटिव चीज़ दिखाई दे रही है वो है देखिए लगातार आपको इसके अंदर कमी देखने को मिल रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। दिसंबर 2019 में जो कि प्लेज होल्डिंग हुआ करती थी लगभग दो दशमलव तीन परसेंट के आसपास, वो लगातार घटते घटते अब तक लगभग पॉइंट नाइन नाइन परसेंट के आसपास ही देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर बात करें एफ I S की तो लगभग बत्तीस परसेंट से ज़्यादा की इसके अंदर होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। डी I S की बात करें तो लगभग बीस परसेंट के आसपास इनकी होल्डिंग भी देखने को मिल रही है और अगर पब्लिक की बात करें तो लगभग बारह परसेंट के आसपास इनकी होल्डिंग भी इसके अंदर बनती हुई नजर आ रही है।
दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी के अंदर हम लोगों को गजब का इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो जो पिछला क्वार्टर हुआ था उसके अंदर नेट सेल्स ग्रोथ देखने को मिल रही थी लगभग एक सौ सड़सठ करोड़ रुपए के आसपास। उसके मुकाबले अगर अभी की आप देखने की कोशिश करेंगे तो लगभग एक सौ उनहत्तर करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रही है, तो पॉजिटिव मूवमेंट कहा जा सकता है। इसी तरीके से अगर बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की तो 47 करोड़ के मुकाबले लगभग 49.94 करोड़ निकल के आ रहा है। तो ये भी है, यहाँ पर भी हम लोगों को पॉजिटिव संकेत कंपनी के अंदर दिखाई दे रहे हैं। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करें साल दर साल तो 2016 के अंदर लगभग छह सौ सड़सठ करोड़ के आसपास नेट सेल्स ग्रोथ देखने को मिलती थी। उसके बाद 718 करोड़, 781 करोड़, 891 करोड़ और नौ सौ तिरपन करोड़। कहने का मतलब यह है कि 2016 से लगातार जो है सेल्स बढ़ रही है। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करें मुनाफे की तो 142 करोड़, उसके बाद 121 करोड़, 143 करोड़, 206 करोड़, 272 करोड़ तक ये हम लोगों को पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। तो कह सकते हैं कि कंपनी के अंदर लगातार इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। इसी तरीके से देखें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी कंपनी के अंदर गजब का मोमेंटम देखने को मिल रहा है। अब अगर बात करें डिविडेंड की तो कंपनी फिलहाल में डिविडेंड नहीं दे रही है, इस चीज़ को आप थोड़ा सा फोकस करके चल सकते हैं। तो अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन कराने के बारे में सोच रहे हैं तो काफ़ी सारी कंपनियां ऐसी हैं जो लॉन्ग टर्म के अंदर डिलीवरी में आपसे ब्रोकरेज चार्ज वसूलती रहती है, तो कम से कम आपको ऐसी कंपनियों से तो बचना ही चाहिए। फिलहाल में यहाँ क्या है कि मैं आपको UPSTOX के बारे में बताने वाला हूँ। ये लॉन्ग टर्म के अंदर यानी कि डिलीवरी में किसी भी तरीके का कोई ब्रोकरेज चार्ज आपसे लेती नहीं है। आप चाहे एक दिन होल्ड करें चाहे हज़ार दिन होल्ड करें, आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज जो है कंपनी को नहीं देना है। और वैसे भी इस समय एक ऑफर चल रहा है कंपनी के अंदर, फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन हो रहा है, किसी भी तरीके का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज कंपनी आपसे इस समय नहीं ले रही। तो अगर आप अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे अकाउंट ओपनिंग करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.